दोस्तों, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। दोस्तों, Ada के चीफ और Hal के चेयरमैन द्वारा कुछ ऐसी इंटरव्यूज़ दी गई हैं जिसमें नए फाइटर एयरक्राफ्ट की टाइमलाइंस को लेकर नई अपडेट्स मिली हैं और इसके साथ ही Tejas mark one A aircraft के ऊपर जो वर्क किया जा रहा है उसके बारे में भी अपडेट्स मिली हैं। और इसके साथ ही S four hundred missile defence system की डिलीवरीज कब शुरू होने वाली हैं उसके बारे में भी कंफर्मेशन मिल गई है। तो चलिए इन सभी खबरों के बारे में जानते हैं। दोस्तों, Ada chief doctor Girish S Deodhare ने यह बताया है कि Tejas mark to aircraft को 2022 में रोल आउट किया जाएगा और जो AMCA फाइटर एयरक्राफ्ट है उसे 2024 में रोल आउट किया जाएगा। और इसके साथ ही जो twin engine deck based fighter aircraft है वो 2025 में रोल आउट किया जाएगा और जो मीडियम वेट फाइटर एयरक्राफ्ट यानी कि तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट है वो 2026 में इंडक्ट कर लिया जाएगा। इसके साथ ही जो AMCA mark one aircraft है वो 2024 में रोल आउट किया जाएगा, लेकिन जो इसकी इंडक्शन है वो 2030 में होगी। और इसके साथ ही जो twin engine deck based fighter aircraft है वो 2031 तक इंडक्ट कर लिया जाएगा। जो मीडियम वेट फाइटर एयरक्राफ्ट और AMCA फाइटर एयरक्राफ्ट की जो फाइनल कॉन्फ़िगरेशन है वो एरो इंडिया 2021 में दिखाई जाएगी और जो twin engine deck based fighter aircraft की इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन है वो एरो इंडिया 2021 में दिखाई जाएगी। और इसके साथ ही मीडियम वेट फाइटर एयरक्राफ्ट यानी कि तेजस मार्क टू और AMCA एयरक्राफ्ट का जो फ्यूचरिस्टिक कॉकपिट है उसको भी एरो इंडिया 2021 में पहली बार दिखाया जाएगा। इन सभी अपडेट से ऐसा पता चल रहा है कि ये जो सभी प्रोजेक्ट्स हैं वो अपने सही टाइम पर चल रहे हैं और इसके साथ ही इससे कुछ ऐसी कंफर्मेशन मिल गई है कि ये जो खबरें अभी न्यूज़ में आ रही थीं वो सही हैं और इसे Ada चीफ ने ही कंफर्म कर दिया है। इससे बहुत बड़ी खबरें सामने आती हैं, वो ये है कि जो तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट है उसकी इंडक्शन हमें सही समय पर देखने को मिल सकती है और इसका जो रोल आउट है वो 2022 में हो जाएगा और जो इसकी फर्स्ट फ्लाइट है वो हमें 2023 तक देखने को मिल सकती है, जो कि हमारी डिफेंस कम्युनिटी के लिए बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि जो Tejas mark one A aircraft है उसका अगर कॉन्ट्रैक्ट इसी साल साइन हो जाता है तो उसकी डिलीवरीज Indian air force को 2023 तक मिलनी शुरू हो जाएंगी और जब Tejas mark one A aircraft की डिलीवरीज मिलनी शुरू होंगी और तो तभी तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट की फर्स्ट फ्लाइट भी हो चुकी होगी। और इसके साथ ही उससे अगले साल ही 2024 में AMCA फाइटर एयरक्राफ्ट का रोल आउट भी हो जाएगा और उसकी फर्स्ट फ्लाइट भी हमें 2025 तक देखने को मिल जाएगी। और इसके साथ ही नेवी के twin engine deck based fighter aircraft का रोल आउट भी 2025 तक हो जाएगा। तो यहाँ पर Indian navy को लेकर भी कुछ नए क्वेश्चंस पैदा हो जाते हैं कि अगर Indian navy twin twin engine deck based fighter aircraft के ऊपर फोकस करना चाहती है तो Indian navy 2030 तक किस फाइटर एयरक्राफ्ट को ऑपरेट करेगी, क्योंकि 2030-31 तक ही twin engine deck based fighter aircraft को इंडक्ट करने का प्लान है। तो तब तक एक स्टॉप गैप मेजर के तौर पर Indian navy को एक नए फाइटर एयरक्राफ्ट की ज़रूरत होगी। तो ऐसा हो सकता है कि हमें एफ एटीन फाइटर एयरक्राफ्ट की डील देखने को मिल जाए।
और इसके साथ ही मीडियम वेट फाइटर एयरक्राफ्ट और AMCA की फाइनल कॉन्फ़िगरेशन यानी कि फाइनल डिज़ाइन एरो इंडिया 2021 में देखने को मिलेगा। यानी कि जो अभी का एरो इंडिया 2021 होने वाला है, वो बहुत धमाकेदार होने वाला है और इसके साथ ही twin engine deck based fighter aircraft की इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन भी एरो इंडिया 2021 में देखने को मिलेगी और मीडियम वेट फाइटर एयरक्राफ्ट और AMCA के जो कॉकपिट हैं, वो भी 2021 में ही देखने को मिल सकते हैं। इसके साथ ही Tejas mark one A aircraft के बारे में एच एल चीफ ने कुछ ऐसी जानकारियाँ दी हैं जिससे ऐसा पता चलता है कि इस एयरक्राफ्ट का सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर दोनों रेडी हैं और इसके साथ ही इसमें जो नए चेंजेस किए जा रहे हैं और जो चेंजेस किए जा चुके हैं, उनके बारे में भी जानकारी दी गई है। H L chairman R Madhavan ने एक इंटरव्यू में बताया है कि aircraft research and design centre ARDC ने इसके स्ट्रक्चर डिज़ाइन को पूरा कर लिया है। Tejas mark one A aircraft के स्ट्रक्चर डिज़ाइन को इम्प्रूव और स्ट्रेंथन किया गया है, जिससे ये अच्छे ऑपरेशंस कर सके और इसकी मेंटेनेबिलिटी भी इम्प्रूव हो जाए। ये सभी रीडिज़ाइन या मॉडिफिकेशंस ना सिर्फ इसके स्ट्रक्चर में की गई हैं, बल्कि इसके साथ ही इसकी इलेक्ट्रिकल वायरिंग और कूलिंग सिस्टम को भी इम्प्रूव किया गया है। 83 Tejas mark one A aircraft का ऑर्डर अभी एच को नहीं मिला है, लेकिन एच ने अपने खुद के फंड्स के इस्तेमाल से ये जो सभी रीडिज़ाइनिंग का काम है और जो सभी सिस्टम और सॉफ्टवेयर डेवलप किए गए हैं, वो एच ने खुद ही किए हैं। एच ने दो limited series production Tejas mark one aircraft का इस्तेमाल Tejas mark one A aircraft के लिए एक टेस्ट बेड के तौर पर किया गया है। इन दोनों एयरक्राफ्ट का इस्तेमाल इनके रीडिज़ाइंड स्ट्रक्चरल डिज़ाइन चेंजेस को टेस्ट करने के लिए किया गया है और इसके साथ ही नए सिस्टम्स को टेस्ट करने के लिए किया गया है। एच के पास ऐसी ज़िम्मेदारी है कि वो Tejas mark one A aircraft को ना सिर्फ़ हल्का बनाएँ, बल्कि इसके साथ ही इनको ज़्यादा अच्छी तरह मेंटेनेबल बनाएँ, यानी कि इनको मेंटेन करना आसान होना चाहिए। इसके साथ ही इस एयरक्राफ्ट के अंदर जो ज़्यादा डेड वेट मौजूद है, उसको भी रिमूव किया गया है, जाने जिससे कि इसको रिपेयर करना आसान हो और इसके साथ ही इसमें जो नए सिस्टम्स लगाए जाने हैं, उनके लिए भी जगह बने। जैसे कि इसमें एक एडवांस्ड ई एस रडार लगाया जाएगा, एक इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर स्वीट लगाया जाएगा और दूसरे सिस्टम्स लगाए जाएँगे। इसके open architecture digital flight control computer को भी इसमें इंस्टॉल किया जाएगा, जो कि Tejas mark two fighter aircraft के लिए बनाया गया था। और लेकिन अभी इसे तेजस मार्क वन एयरक्राफ्ट के ऊपर सक्सेसफुल टेस्ट किया जा चुका है, जो कि इस एयरक्राफ्ट की कंप्यूटिंग पावर के लिए एक बहुत बड़ा बूस्ट साबित होगा। अगर Tejas mark one A aircraft का कॉन्ट्रैक्ट एरो इंडिया 2021 में साइन हो जाता है तो इसकी डिलीवरी छत्तीस महीनों के बाद शुरू होगी, यानी कि 2023 में शुरू हो जाएँगी। एच हर साल 20 एयरक्राफ्ट डिलीवर करेगा, जिससे 83 फाइटर एयरक्राफ्ट Indian air force को चार सालों के समय में ही मिल जाएँगे।
Hal और डीआरडीओ ने यह सहमति जताई है कि इस एयरक्राफ्ट में उत्तम A S fire control radar का ही इस्तेमाल किया जाए, लेकिन ऐसा बताया जा रहा है कि जो पहले के कुछ Tejas mark one A aircraft होंगे उनमें Israeli Elta 2052 fire control radar का ही इस्तेमाल किया जाएगा, जिसके साथ ही इस एयरक्राफ्ट में एक एल्टा द्वारा बनाया गया सेल्फ प्रोटेक्शन जैमर ही इस्तेमाल किया जाएगा। और जो बाद के Tejas mark one A aircraft होंगे उनमें इंडिजिनस ए एस रडार लगाया जाएगा और इसके साथ ही Hal इस एयरक्राफ्ट के साथ अस्त्र मार्क वन मिसाइल को इंटीग्रेट करने जा रहा है, जिससे ये मिसाइल तेजस मार्क वन और मार्क वन ए एयरक्राफ्ट की standard air to air missile होगी। इसके साथ ही Tejas mark one A aircraft M B D A द्वारा बनाई गई ए एस रैम मिसाइल का इस्तेमाल करेगा, जो कि इसकी standard within visual range air to air missile होगी। इसके साथ ही ये aircraft Russian R seventy three close combat missile को तो कैरी करेगा ही, लेकिन इसको इसका स्टैंडर्ड वेपन बनाने के कोई भी प्लान नहीं है। और इसके साथ ही ऐसी खबर आई है कि S four hundred missile defence system की जो डिलीवरीज हैं वो 2023 तक कंप्लीट हो जाएंगी। ऐसी खबर आई है कि 2023 तक सभी S four hundred missile defence systems Bharat को डिलीवर हो जाएंगे। इसके बारे में ऐसा बताया जा रहा है कि Indian air force के पर्सनल्स की एक टीम इसी महीने रशिया जाएगी, जिससे वो इस सिस्टम के ऊपर ट्रेनिंग को शुरू कर देंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जरूर लाइक और शेयर करें। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।